नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका टेक कुस्वाजी यूटूब चैनल में आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप अपने आधार काट के डेटो बर्थ को चेंज कर सकते हो वो भी घर बेटे जिहां दोस्तों आप अपने डेटो इसके तरफ से ये अपडेट आया हुआ है और आपको क्या-क्या डोकुमेंट्स चाहिए ये में सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ और कैसे आपको इस प्रोसेस को कम्प्लीट करना है इस वीडियो में आपकी सारी डाउट्स केलियर हो जाएंगी तो दोस्तों सबसे पहले आपके पास यह चार डोकुमेंट्स आपके पास होने चाहिए आपके आधार काड के डेट बर्थ को चेंज करने के लिए ठीक है आपके पास आपका आधार काड होना चाहिए और इन तीन डोकुमेंट्स में से कोई एक आपके पास होना चाहिए जाता ब वोटर ऐडी काड़ आपके पास है तो यह बहुत अच्छी बाते आपके सामने स्क्रीन पर सो हो रहा होगा कि कौन-कौन से डोकमेंट्स आपको चाहिए डेट वर्थ को चेंज करने के लिए ठीक है अब देखिए आपको क्या करना है सबसे पहले आपको यहां पर आधार काड देख लीजिए मैं जूम कर देता हूँ इसको जब ओपन करेंगे तो यह इस तरीके से कुछ ओपन होगा मोबाइल में कुछ अलग तरीके से ओपन होता है बट यह सेम प्रोसेस हैं सेम आपसंस हैं आपको मिल जागा आसानी से और मोबाइल में यह वेबसाइट अच्छे त दो ऑपसन हैं आधार काड में ण वरको चेंज करने के लिए एक संटर पर सकते हैं आधार काड के सेंटर पे जाके वहां सेरॉफ कर तूर कर दों आपने रहेन सेंटर को दो रख सकते हैं दो बार, दो बार से ज़्यादा डेटो बर्त को change नहीं करा सकते हैं, क्योंकि मैं आधार सेंटर पर गया था, आधार सेंटर पर जाके सारी inquiry करी है, मैंने वहाँ से सारी detail लिये, कैसे कैसे क्या करना होता है, आधार कार्ट के डेटो बर्त को change करने के लिए, ठीक है, तो दो बार से ज़्यादा आप आधार काड़ के डेटो वर्थ को चेंज नहीं कर सकते हैं पहली बार अगर आप चेंज कर रहे हैं तो आप अपने नजदी के आधार सेंटर पर जाके वहां से आप अपना डेटो वर्थ चेंज करा सकते हैं और आपको documents में आपको मैंन बता दिया कौन से documents देने हैं आपको ठीक है अगर आप दुबारा data birth change करा रहे हैं यानि आपके अधार card में data birth को एक बार change करने के बाद भी आपकी कोई न कोई गलती रह गई है तो आपको दुबारा data birth change कराने की जरूत पड़ रही है तो ऐसे situation मे आपको देखे रीजिनल ओफिस पर जाना होगा ठीक है अधार काट के जो रीजिनल ओफिस होता है हर स्टेट में एक ही रीजिनल ओफिस होता है मैं आपको बता देता हूं कि रीजिनल ओफिस आप कैसे फाइंड करेंगे अधरवाईज अगर आप चाहते हैं कि अधार काट के देटो बर्त को घर बैठे ही चेंज़ कर दें तो आपको अपने रिजिनल ऊफिस पर mail करना होगा इसके लिए आपको देखें यहाँ पर आना है ठीक है और यहाँ थोड़ा स्क्रोल डाउन करना है सबसे नीचे चले जाना है आपको स्क्रोल डाउन करके यहां पर आपको देखिए Contact Us UID AI Head Office मोबाइल में भी इस प्रोसेस को आप कर सकते हैं मोबाइल में आपको दिख जाएगा सबसे नीचे आप चले जाएगे तो यह दिख जाता है यहां पर इमेल एड्रेस यहां पर दिया होता है तो दिखें यहां पर पंजाब का जो डिजर लिजनल आफिस है यहां पर दिखा रहा रहा है अगर मैं उत्र उत्र प्रदेश मों कर सकते हैं पोस्ट भेज सकते हैं, आप अपने अधर काड के डेट वस्थ को चेंज चरा सकते हैं, अदर्वाइस आपको मेल करना होगा, छीग है, मेल करने के लिए आपको यहाँ पर पर रीजिनल office को Google में सर्च करना होगा ठीक है, अगर आप जैसे यहां पर देखिए बिहार से हैं ठीक है तो आपको यहां पर टाइप करना होगा Google open करना है UID AI Regional Office बिहार इस पर क्लिक कर देंगे तो देखिए इस तरीके से आपको एड्रेस मिल जागा पूरा Regional Office का सारा एड्रेस मिल जागा विथ मुवाइल नमबर ठीक है यह मुवाइल नमबर है जब आप फोन करेंगे इनको तो आप फोन करके इमेल एड्रेस पूछ सकते हैं अदर्वाइज आपको मैं दूसरा इमेल एड्रेस बता देता हूं यह सेम है सब जगे देखिए यह help at the rate uidi.gov.in इस पर आपको अपने डोकुमेंट्स मेल कर देना है जैसे कि आपको अपना अधार कार्ड आधार कार्ड के साथ आपको pen card या वोटर आडी कार्ड या फिर pen card ड्रावी लाइजेंस या भी ड्रावी लाइजेंस वोटर आडी कार्ड ठीक है इस तरीके से आपको इसे भी दोकुमेंट्स आप लगा के इसके साथ अटेज करके सकेन करके और इनको मेल करते हैं यू आई डी ये आई रीजिनल ओफिस उतराखन ठीक है या फिर रीजिनल अफिस उतर प्रदेश इस तरीके साब सर्च कर सकते हैं मैंने जो भी इंक्वारी लिए अधार सेंटर पर जाके और इस नंबर पर टॉल्फी नंबर जो हता है इनका इस नंबर पर मैंने फोन किया था इनसे बात करी मैंने बात करके मुझे ये नौलिज मिला है कि आप अप करा सकते हैं फर्स्ट बार अगर आप चेंज करा रहे हैं तो आपको अपने नजदी की इंडूल्टमेंट सेंटर पर जाके चेंज करवा लेना है इसली हो जागा किसी कारण वासा आपको दो बार डेट वर्थ को चेंज करवाना पड़ रहा है तो आपको रीजिनल ऑफिस करना होगा या फिर आपको पोस्ट करना होगा पोस्ट कर सकते हैं आप यहां से अड्रेस फाइंड कर सकते हैं और इस पर पोस्ट कर सकते हैं अदर्वाइस आप मेल वाला उप्शन अपना सकते हैं और इनको मेल कर सकते हैं मेल करके अपने डेट वर्थ में चेंज करा सकते ह यहां पे काफी फास्ट है आपको करीब दस से पंदरे दिन में आपके डेट बर्थ को चेंज कर दिया जाएगा फिर से आप उपने नय आधार काट को डाउनलोड कर सकते हैं देखें यहां पे आपको पिन को डाल देना है पिन को डालके आप अपना पर्मनेंट इंडॉल्मे करना है यहां पे आपको अपना एस्टेट चूज करना है जो भी आपका एस्टेट होगा यहां पे आसाम भिहार चातिसगर ठीक है देली गोगा यहां पे स्क्रोल डाउन करता हूं और मैं उत्राखंड ठीक है और यहां पे डिस्टिक जो भी आपका होगा उदम सिंग नग ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे, और इस क्याप्चे को यहां पर फील कर देंगे, यहां पर आपके लिए सज्चेशन है, यह हमेशा था है, DC83J, और यहां पर locate at a center पर क्लिक कर देंगे, तो आपके पास enrollment center दिख जाएंगा, जो आपके सबसे नजदीक में होगा यहां से मेरे चार क्लिमेटर दूरी पर ये इंडूर्मेट सेंटर है मैं यहां पर विजिट करके अपने डेटा वर्थ को सही करा सकता हूं ठीक है पहली बार अगर मैं करा रहा हूं तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक जरू करना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरू जाना क्योंकि इस चैनल पर हमेशा original content आपको मिलेंगे original वीडियो मिलेंगी fake वीडियो नहीं मिलेंगी मैं हमेशा यह कोशिश करता हूं कि आपकी प्रोब्लम को easy बीजी तरीके से कैसे सॉल्व किया जाएं तो चैनल को जरू सिस्क्राइब करें और वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों में सेयर करें मिलते हैं नैक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू बाई बाई जैन बंदे महतरम